Sunflower का Season 2 आ चुका है Zee5 पर और इसे देखने के लिए ऑब्वियसली आपको इसका फर्स्ट सीजन देखना जरूरी है। वैसे फर्स्ट एपिसोड शुरू होते ही फर्स्ट सीजन का रिकैप आपको मिल जाएगा, लेकिन फिर भी देखना तो जरूरी है। तो वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। पिछले सीजन के फर्स्ट एपिसोड में ही आपको दिखाया जाता है कि मर्डर किसने किया है, लेकिन ये सिर्फ मर्डर करने वाले को ही पता है, बाकी किसी को नहीं। और इसी वजह से पूरा सीजन इन्वेस्टिगेशन एंड किसी और को यानी Sunil Grove को यानी सोनू को मर्डरर ठहराने में लगा दिया था। यहां इस सीजन में उसी मर्डर में और भी ज्यादा ट्विस्ट है और ट्विस्ट में तड़का लगाती है अदा की अदा। उफ, इनको ऐसे रोल में मैंने पहली बार देखा है एंड सच बोलूं तो she nailed it. एक मिस्टीरियस और हॉटनेस से भरा हुआ एक्टिंग परफॉर्मेंस दिया है बंदी ने। आई I mean mean, जब जब वो स्क्रीन पर है आप सिर्फ उनकी एक्टिंग तो नहीं देखोगे भाई साहब ना, दावा है मेरा, आपकी नजर जरूर भटकेगी। बट भटकने से याद आया कि ये सीरीज भी दो तीन बार अपने टॉपिक से भटक जाती है। जहां अच्छा खासा suspense चल रहा है वही किसी पुलिस ऑफिसर की लव स्टोरी डाल दी या सोनू के ऑफिस वाली स्टोरी पकड़ लो। मैं बताऊं तो ये आठ एपिसोड की सीरीज है, तीस पैंतीस मिनट का हर एक एपिसोड होगा। वो आराम से पांच एपिसोड में भी अच्छे से और क्रिस्प तरीके से निपट सकती थी और मजा भी उतना ही आता। वैसे मजा इसमें भी आया है क्योंकि suspense एंड ट्विस्ट अच्छा है, बट ऐसे कौन एंड करता है यार सीरीज। ऐसे पॉइंट पे खत्म कर दिया सीरीज को जहां पुलिस को असली मर्डरर भी मिल चुका है, लेकिन तभी एकदम लास्ट मिनट में एक और ट्विस्ट डाल दिया और खत्म। मतलब तीसरा सीजन भी आएगा क्योंकि मर्डरर सबूत के साथ मिल जाने के बाद भी अभी भी शक की सुई किसी और पर लटकी हुई है, जो आगे आने वाले सीजन में आपको पता चलेगा, बशर्ते इसका थर्ड सीजन तीन साल बाद ना आए। कुछ एक जगह Comedy काम करती है, कुछ एक जगह बिल्कुल भी नहीं, कुछ एक जगह ट्विस्ट बहुत अच्छे हैं तो कुछ एक जगह सिचुएशन काफी फोर्स्ड लगते हैं। बट स्टिल ये सीरीज आपको होल्ड करके जरूर रखेगी। सीरीज में वल्गैरिटी तो उतनी खास नहीं है, गालियां बहुत ज्यादा है लेकिन, तो संभाल लेना। मेरी तरफ से इस Sunflower Season 2 को थ्री आउट ऑफ फाइव स्टार्स मिलता है अगले वीडियो में। बाय। थक गया मैं।